Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 178 यानी 178। तो चलिए देखते हैं अपने अगले प्रश्न, ध्यान देंगे। प्रश्न है, वर्णमाला किसे कहेंगे? वर्णमाला किसे कहेंगे? तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है, वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहेंगे। फिर से सुने, वर्णों के व्यवस्थित समूह को, ठीक है, वर्णमाला कहेंगे। यानी कि वर्णों का समूह कैसा हो? व्यवस्थित हो, ठीक है। व्यवस्थित शब्द आपको याद रखना है, ठीक है, तो ध्यान रखें। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, गौर करेंगे दोस्तों, ध्यान दें। वर्ण या अक्षर, वर्ण या अक्षर उस ध्वनि को कहते हैं जिसके टुकड़े नहीं हो सकते, यानी कि इसे हम टुकड़े टुकड़े यानी अलग अलग नहीं कर सकते, ये अपने आप में संपूर्ण है, ठीक है। क्या? वर्ण या अक्षर, ठीक है, ये ध्वनि है एक तरह की, ठीक है, और हम इसके पार्ट नहीं कर सकते, ठीक। अर्थात भाषा की सबसे छोटी इकाई है, भाषा की सबसे छोटी इकाई है क्या? वर्ण या अक्षर, ठीक है। मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया था कि अगर ऑप्शन में भाषा की सबसे छोटी इकाई में ध्वनि हो तो आप सबसे पहली प्रायोरिटी किसको देंगे? ध्वनि को। अगर ऑप्शन में ध्वनि नहीं है तब आप प्रायोरिटी देंगे किसको? आप देंगे वर्ण को। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? ध्वनि। अगर ध्वनि ऑप्शन में नहीं है तो फिर आपका सही उत्तर होगा दोस्तों वर्ण, ठीक है, ध्यान रखें, वर्ण सबसे छोटी इकाई है, ठीक, ध्यान दें, ध्वनि या फिर वर्ण, ठीक है, या अक्षर, ये तीन बातें ध्यान रखेंगे। सबसे पहले ध्वनि, फिर वर्ण को प्रायोरिटी, अगर ये दोनों नहीं है तो अक्षर, ठीक, ध्यान रखेंगे। देखते हैं आगे, व्यंजन और स्वर, व्यंजन और स्वर, इन दोनों को जब हम संयुक्त रूप से वर्णमाला में, ठीक है, यानी कि शब्दों के निर्माण में जब हम इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, ठीक है, संयुक्त रूप से मिलाकर किस किस को, व्यंजन और व्यंजन के साथ स्वरों को, तो दोस्तों ये क्या बन जाते हैं? अक्षर बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? अक्षर बन जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अक्षर, अक्षरों या वर्णों के व्यवस्थित समूह को अब शब्दों पर ध्यान देंगे, ठीक है। अक्षरों या वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं, ठीक। हिंदी के लिए प्रयुक्त देवनागरी लिपि, तो दोस्तों ध्यान रखें हिंदी की लिपि कौन सी है? देवनागरी लिपि, ठीक है। इसी तरह से उर्दू की है क्या? फारसी लिपि। पंजाबी की है गुरु लिपि, वो सॉरी गुरुमुखी लिपि, ठीक है। मलयालम की है खरोष्टी लिपि, ठीक। तो ध्यान रखेंगे ये कुछ लिपि हैं, अंग्रेजी की रोमन है। तो इस तरह से जो हिंदी की, हिंदी के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वे लिपि कौन सी है? देवनागरी। और इसके अंतर्गत कुल कितने वर्ण हैं? तो वर्ण शब्द को आप ध्यान रखेंगे दोस्तों, वर्ण पूछे जा रहे हैं आपसे, ना कि स्वर और ना ही व्यंजन। क्या पूछ रहे हैं? टोटल दोनों को मिला के, स्वर्ण और स्वर और व्यंजन दोनों को मिला के, यानी कि वर्ण, ठीक है, दोनों को मिला के हमारे क्या बनते हैं? वर्ण बनते हैं। तो वर्ण कितने हैं कुल देवनागरी लिपि में? तो संख्या याद रखेंगे, इंटरव्यू में भी पूछे जाते हैं प्रश्न। बावन वर्ण हैं, कितने? बावन, यानी फिफ्टी टू, ध्यान रखेंगे, गौर करें। अब देखते हैं बावन कैसे हैं। तो जिसके अंतर्गत ग्यारह तो हमारे क्या हैं? स्वर हैं। क्या है? ग्यारह स्वर हैं। दो क्या हैं हमारे? अयोगवाह, अयोगवाह, ठीक है। फिर तैंतीस क्या है हमारे? व्यंजन है, ठीक है। और दो कौन से हैं हमारे? द्विगुण व्यंजन। द्विगुण व्यंजन कौन से दोस्तों? ये हो गए हमारे ड और ढ, अढ़ा और अढ़ा, ठीक है, अड़ा और अढ़ा, ये दो द्विगुण, द्विगुण उत्क्षिप्त या फिर ताड़न जात व्यंजन है, ठीक है। ध्यान रखें ये एक ही चीज के यानी एक ही वर्ण के अलग-अलग नाम है, ध्यान रखेंगे, ठीक। इनके अलावा, इनके अलावा चार संयुक्त अक्षर भी होते हैं, चार संयुक्त अक्षर भी होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, ये मैं आपको आगे बताऊंगी कि चार संयुक्त कौन से, ठीक है। एक तो कशा, एक ये होता है कशा वाला, ठीक है। एक होता है त्र, ठीक है, एक होता है त्र, एक होता है ज्ञ, ठीक है, ज्ञ, इसको हम ज्ञा भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। हालांकि ज्ञा, अ, मैंने देखा है, ज्ञा भी पढ़ सकते हैं, ठीक। इसके अलावा एक और होता है, ठीक, तो बताऊंगी मैं आगे वीडियो में आपको। तो चार होते हैं हमारे कितने संयुक्त व्यंजन, ठीक है। तो टोटल यानी कि इनको इसमें चार और जोड़ देंगे, ठीक, तो हमारे कुल कितने हो जाएंगे? बावन हो जाएंगे। ध्यान रखेंगे बावन है वर्ण हमारे, ठीक है। एक बार फिर से देखें, जिसमें से स्वरों की संख्या ग्यारह है, दो अयोगवाह हैं, तैंतीस व्यंजन हैं, दो द्विगुण व्यंजन हैं और चार क्या हैं? संयुक्त अक्षर हैं। इन सबको मिलाकर हमारे कुल वर्ण कितने हो गए? बावन, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है, ध्यान दें, क्या है प्रश्न? हिंदी भाषा में, हिंदी भाषा में कितने व्यंजन हैं? तो दोस्तों हिंदी भाषा में ऑप्शन बी तैंतीस व्यंजन है। कितने? तैंतीस व्यंजन हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे, व्यंजनों की बात हो रही है, प्रश्न को बहुत ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान दें दोस्तों, हिंदी वर्णमाला में वर्ण कितने होते हैं? तो वर्ण कितने होते हैं? ऑप्शन बी बावन वर्ण होते हैं हिंदी वर्णमाला में, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, व्यंजन और स्वर, व्यंजन और स्वर के संयुक्त रूप को क्या कहते हैं? ठीक है, तो देखो कितना अच्छा प्रश्न है। क्या कह रहे हैं कि व्यंजन और स्वरों के मेल से क्या बनता है? तो दोस्तों ऑप्शन सी अक्षर बनते हैं। क्या बनते हैं? अक्षर बनते हैं, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट बात है, गौर करेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, क्या है? हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं? हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं? तो दोस्तों ग्यारह स्वर हैं हिंदी भाषा में। कितने? ग्यारह स्वर। ठीक है, दो अयोगवा जोड़ देंगे तो तेरह हो जाएंगे, तो दो हम उसको नहीं जोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि वह संयुक्त रूप से इस्तेमाल होते हैं। ठीक, तो ये बात ध्यान रखेंगे। तो ग्यारह स्वर हैं हमारे हिंदी भाषा में। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? तो मैंने आपको बताया था भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है ध्वनि। कौन सी? ध्वनि। लेकिन अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पर तो कहीं भी ध्वनि नहीं है, तब ऐसी स्थिति में हम क्या देखेंगे? सेकंड प्रायोरिटी देंगे वर्ण को। किसको? वर्ण को। अगर ऑप्शन में है वर्ण तो तो हमारा उत्तर बिल्कुल सही है। अगर ऑप्शन में वर्ण नहीं है तो हम क्या करेंगे? हम तीसरे ऑप्शन पे जाएंगे, यानी कि अक्षर पे। ठीक, तो सबसे पहली प्रायोरिटी देनी है इस वाले प्रश्न में खास करके ध्वनि को, फिर वर्ण को, उसके बाद अक्षर को। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन आपको साथ में लेकर के चलने हैं। तो इस तरह से हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी वर्ण। ठीक है, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान देंगे, क्या है प्रश्न? भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? रिपीटेड प्रश्न है, तो ऑप्शन सी वर्ण। ठीक है, ध्वनि या फिर वर्ण, ये क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई है, ध्यान रखें। गौर करेंगे, प्रश्न है मात्रा स्वर को क्या कहते हैं? मात्रा स्वर को क्या कहते हैं? देखो प्रश्न कितना बढ़िया बनाया है। तो ऑप्शन बी समरूप कहते हैं, और अंग्रेजी में क्या कहेंगे? ग्रेफीम, ग्रेफीम। ठीक है, अब ये मात्रा स्वर का क्या अर्थ है? मात्रा स्वर से अभिप्राय उस सिंबल से है जिसे हम मात्रा कहते हैं। ठीक है, जैसे हम पूरा आ को ना लिख करके हम किसी वर्ण के साथ में हम क्या लगाते हैं? सिर्फ खड़ी पाई, ठीक है, यानी कि आ का डंडा लगाते हैं, ठीक। तो ये क्या हो गया? ये हो गया हमारा क्या? ग्रेफीम, यानी कि किसी व्यंजन के साथ जब हमारा स्वर जुड़ जाता है, ठीक है, तो इसे हम मात्रा स्वर कहेंगे। मात्रा स्वर, ध्यान रखें, ये अभी हमारा स्वर है, लेकिन ये क्या किसमें बदल गया? मात्रा स्वर में। और ये किसके साथ इस्तेमाल होगा? तो व्यंजनों के साथ, ठीक है। और व्यंजनों के साथ संयुक्त रूप से इस्तेमाल होने पे ये क्या बन जाएगा? ग्रेफीम, यानी कि समरूप, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी, क्या? समरूप या फिर ग्रेफीम, ये क्या है? मात्रा स्वर को कहते हैं, ठीक है। ध्यान देंगे दोस्तों, व्याख्या पर गौर करें। जो स्वर ना, ध्यान से सुनेंगे, जो स्वर ना अग्र रेखा, ठीक है, ध्यान से सुने, जो स्वर ना अग्र रेखा के समीप होते हैं यानी पास होते हैं और ना ही पश्च रेखा के पास होते हैं, ठीक है, ऐसे स्वर जो ना तो अग्र रेखा यानी आगे की रेखा के पास होते हैं, ना ही बाद की रेखा के पास होते हैं, केंद्रीय स्वर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? केंद्रीय स्वर कहलाते हैं, ठीक है। कैसे? ध्यान दें, छोटा आ और बड़ा आ, छोटा आ और बड़ा आ, ये क्या है? केंद्रीय स्वर हैं। क्यों? क्योंकि ना तो ये अग्र रेखा के समीप है और ना ही अग्र रेखा के बाद में है, ठीक है। ध्यान दें, नागरी लिपि में मात्रा पद्धति है। हमारी जो लिपि है कौन सी? नागरी लिपि यानी देवनागरी लिपि। इसमें कौन सी पद्धति इस्तेमाल की जाती है? तो दोस्तों मात्रा पद्धति, मात्रा पद्धति का इस्तेमाल करते हैं हम देवनागरी लिपि में, ध्यान रखेंगे। ये मात्राएं क्या हैं? स्वरों के चिन्ह हैं, स्वरों के चिन्ह हैं, ठीक है। यानी कि हम पूरा आ, बड़ा आ लिख करके ना लिख करके हम केवल एक मात्रा लगाते हैं व्यंजनों के साथ, यानी कि चिन्ह लगाते हैं, ठीक है। और उस चिन्ह से हमें पता चल जाता है कि ये बड़े आ की मात्रा है या छोटी ई की मात्रा है या बड़ी ई की मात्रा है। तो वो क्या है? वो जो मात्रा है वो एक प्रकार का चिन्ह है, किसका? स्वरों का, ठीक है, ध्यान रखेंगे। फिर है दोस्तों, जब कभी कोई व्यंजन, जब कभी कोई व्यंजन किसी स्वर के साथ आता है, जब कभी कोई व्यंजन व्यंजन किसी स्वर के साथ आता है, ध्यान से सुनते जाएं, तब उसका, उसके साथ पूरा स्वर नहीं लिखा जाता। यानी कि हम जब किसी व्यंजन के साथ, यानी जैसे मान लो का एक व्यंजन है, इसके साथ हमें स्वर लगाना हो, है ना, तो हमें का बनाना है बड़ा, जैसे काम लिख रहे हैं हम, ठीक है, तो काम लिखेंगे का, का में आ की डंडा और फिर ये माँ, आ की मात्रा का क्या है, ये चिन्ह है, स्वर है। इसमें हमने पूरा आ नहीं लगाया, पूरा आ नहीं लगाया, क्या लगाया, केवल हमने ये सिंबल लगाया और हमें पता चल गया कि ये क्या है, बड़ी, बड़े आ की मात्रा है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, फिर से सुने, एक बार ध्यान से फिर से सुनेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट बातें हैं। जब कभी कोई व्यंजन किसी स्वर के साथ आता है तब सा-, उसके साथ पूरा स्वर नहीं आता। पहली बात, उस पूरे स्वर की जगह हम क्या करते हैं, केवल स्वर की मात्रा ही लिखते हैं, केवल स्वर की मात्रा ही लिखते हैं। तो ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक। मात्रा स्वर की मात्रा क्या है, स्वर की समरूप यानी कि ग्रेफीम कही जाती है। मात्रा जो है वो स्वरों की क्या कही जाती है, ग्रेफीम कही जाती है, ठीक है, यानी समरूप, ठीक है। ये दोनों नाम आप याद रखेंगे, हिंदी और इंग्लिश के, ठीक है दोस्तों। एक एक नंबर के प्रश्न बनेंगे यहाँ से, तो ध्यान से समझें। ये छोटी छोटी बातें ही अगर आपने समझ ली तो समझ लीजिए आप एग्ज-, आपका एग्जाम क्लियर करने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। ध्यान रखें हिंदी, अब गौर से सुने, हिंदी स्वर ध्वनियों में प्रथम छह स्वर और उनकी मात्राएं इस प्रकार हैं। देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों, क्या है, एक बार फिर से सुने। हिंदी स्वर ध्वनियों, कौन सी ध्वनियों, हिंदी भाषा की जो स्वर ध्वनियां हैं उनमें पहली छह स्वर, पहले छह स्वर जो हैं वो और उनकी मात्राएं किस प्रकार हैं, इस प्रकार हैं। देखते हैं, ध्यान देंगे दोस्तों। स्वर अगर हम काउंट करें, छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, ये क्या है, पहले छह स्वर हैं, ठीक है। अब इनमें से जो पहला वाला है वो क्या है, ह्रस्व स्वर है, ठीक है, और उसके बाद वाला क्या है, दीर्घ स्वर। ऐसे ही सब में चलेगा। फिर ह्रस्व स्वर, फिर दीर्घ स्वर, ठीक है, फिर ह्रस्व स्वर यानी कि छोटा स्वर, ठीक है, इसको हम लघु भी कहते हैं, लघु स्वर भी कहते हैं, दीर्घ स्वर यानी कि बड़ा स्वर, ठीक है। अब देखो उदाहरण, छोटे आ का उदाहरण क्या है, अ, जैसे अनार, ठीक है, अ आगे जुड़ा है अनार, ठीक। फिर दीर्घ स्वर के लिए हमने क्या लगाया, काम, बड़े आ की मात्रा, यहाँ साइड में मात्रा देखते जाएं, मात्रा देखते जाएं, ठीक, अनार, ठीक, और काम, काम में आ की मात्रा, ठीक। फिर है जिन, छोटी ई की मात्रा, फिर जीत, बड़ी ई की मात्रा, फिर कुल, छोटे उ की मात्रा, फिर फूल यानी कि बड़े उ की मात्रा। तो ये सभी क्या हैं, हिंदी स्वर ध्वनियों में प्रथम छह स्वर और उनकी मात्राएं हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे शुरुआत की छह मात्राएं, ठीक, और स्वर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं, आपको पता होना चाहिए कि ह्रस्व स्वर कौन से हैं और दीर्घ स्वर कौन से हैं, ठीक है। तो जो छोटी मात्राएं होती हैं वो हमारे ह्रस्व स्वर होते हैं और जो बड़ी मात्राएं होती हैं वो हमारे दीर्घ स्वर होते हैं। अब इनके अलावा देखते हैं बाकी जो स्वर हैं उन्हें क्या कहते हैं।
देखते हैं दोस्तों द्विस्वर, कौन से स्वर? द्विस्वर। अब द्विस्वर क्यों देखते हैं, नीचे दिए गए चार स्वर क्या कहलाते हैं? द्विस्वर कहलाते हैं। जो नीचे दिए गए चार स्वर हैं, कौन सा? छोटा ए, बड़ा ए, छोटा ओ, बड़ा औ, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों ओ, ठीक। तो ए, छोटा ए किससे मिलकर बना है? छोटा आ धन छोटी ई, ठीक है। छोटा आ और छोटी ई को मिलाकर हमारा ए बना है, ए बना है, जैसे कि मेल, ठीक है। इसमें एक मात्रा आएगी ए की। ऐसे ही बड़ा ए किसको मिलाकर बना है? छोटा आ और बड़े ए, छोटे ए को मिलाकर बना है ए, ठीक है। जैसे कैसा, और जहां पे बड़ा आता है दोस्तों क्या हो जाता है? दो मात्राएं लगती हैं ए की, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ऐसे ही छोटा ओ, छोटा ओ किससे मिलकर बना है? छोटे उ, बड़ा उ और छोटा उ, ठीक है। जैसे गोल, गोल बोलेंगे तो इसमें गोल में क्या है? ओ की मात्रा आएगी, ओ, ठीक है। और ये क्या हो गया हमारा? इस तरह की मात्रा होती है गोल, ठीक। देखें अपनी स्क्रीन पर, आ, आ का डंडा और फिर उसके ऊपर एक ही मात्रा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ओ बन जाता है, ध्यान दें। फिर औ की मात्रा, औ कैसे बनता है? छोटे आ को मिलाकर और बड़े आ को मिलाकर क्या बन जाता है? औ बन जाता है हमारा, ठीक है। यानी कि बोल के देखें, ठीक है, बोल के देखें, औ यानी ओ, ओ बनेगा ओ, ठीक है। जो ऊपर चंद्र बिंदु जैसा एक सिंबल होता है वो वाली मात्रा भी आती है, ठीक है। औरत, औरत बोल के देखो, ठीक है, औरत, ठीक। ऐसे कई सारे उदाहरण हैं, आप अपने मन से उदाहरण बनाने की कोशिश कीजिए, आपको मात्राएं प्रोनाउंस करके देखें, उच्चारण करना बहुत जरूरी है, तभी आप मात्राओं पे अपनी पकड़ बना पाएंगे, ठीक है। आधी से ज़्यादा आपकी गलतियां ठीक होने लगेंगी जिस दिन से आप मात्राओं को पढ़ने के अलावा सुने भी और समझें भी, ठीक है, उनके उच्चारण को समझें, ठीक दोस्तों। औ की मात्रा होती है हमारी खड़ी पाई के ऊपर दो मात्राएं, ठीक है, ए की। तो गौर करें, औ की मात्रा, औ की मात्रा हो गई है हमारी, ठीक। औ की मात्रा कहो या औ की मात्रा कहो, ठीक है। ओ कहने में फर्क है और औ कहने में फर्क है, ठीक है। आप खुद बोल के देखें तब चीजें समझ में आएंगी। गौर करेंगे दोस्तों, ध्यान दें। अगला प्रश्न है, क्या है? श्र। श्र एक संयुक्त व्यंजन है। क्या है? संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन यानी कि दो अलग अलग व्यंजन मिलकर संयुक्त रूप से जब एक व्यंजन बनाते हैं उसे हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे हमने बोला श्र, श्र, श्र बोलते ही हमारे दो व्यंजन मुंह से निकल रहे हैं। कौन से? एक तो श और एक र, ठीक है। दोनों को मिलाकर एक हमने बना दिया क्या? संयुक्त व्यंजन श्र, ठीक। तो इनमें से किन दो वर्णों को, को मिलाकर, ठीक है, श्रा एक संयुक्त व्यंजन बना है, ये है प्रश्न। तो ध्यान दें, ऑप्शन सी श और रा वर्णों को, श और रा वर्णों को मिलाकर हमारा क्या बना है दोस्तों, ये ध्यान रखें, सा से शलगम वाला शा है, ठीक है। तो यहीं से प्रश्न आपको, आपको कंफ्यूज करेगा एग्जामिनर प्रश्न में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो श्रा बन गया हमारा श से सलगम वाला श और फिर रा से, ठीक। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, गौर करेंगे दोस्तों प्रश्न की व्याख्या पर। हिंदी में चार संयुक्त व्यंजन हैं। कितने व्यंजन हैं संयुक्त? चार हैं, ठीक है, जिसका निर्माण दो व्यंजनों के योग से हुआ है, ठीक है। तो चार संयुक्त व्यंजन हैं और चारों वर्णों का जो निर्माण है वो कैसे बना है? दो दो व्यंजनों के योग से बना है, ठीक है। देखते हैं उदाहरण। तो ये चार संयुक्त व्यंजन इस प्रकार हैं, कौन कौन से? एक तो कश, इसको हम क्या पढ़ेंगे? कश, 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 यानी कि आपको बोलते समय का की साउंड और शा से षटकोण वाली, वाली साउंड जो है वो आपको सुनाई देगी, कश, कश, ठीक है। हम पढ़ते हैं शा से क्षत्रिय, ठीक है, लेकिन होता है ये कशा, ठीक है। तब जाके आप, ये आया हुआ प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा रिपीट होता है ये, इसीलिए आपको मैं बोल बोल कर बार बार समझा रही हूँ, तो आपको समझना है इस बात को, ठीक है। तो कशा मिलकर यानी क, आधा का और पूरा श, सा से षटकोण, ठीक है, मिलकर कशा बनाते हैं। फिर त्र, त्र, त्र बोल करके देखें तो ता और रा की साउंड निकलेगी आपके मुंह से, ठीक है। तो ध्यान दें, छोटा ता, ठीक है, ता छोटा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि अभी इसमें स्वर नहीं मिला है, आधा है ये, ठीक है, हलंत लगा है मीन्स आधा है ये, ठीक। अब इसमें हम जोड़ देंगे र, र जोड़ देंगे तो क्या बन गया? त्र। अब देखते हैं दोस्तों ज्ञा, ज्ञा को हम या तो ज्ञा बोल करके देखें ज्ञा, कुछ विद्वानों ने ग और या, या के योग से क्या बना है? ज्ञा बना है। कुछ लोग कहते हैं कि ये ज्या है, क्या है? ज्या भी है, ठीक है, यानी कि ज और आ के या के योग से, योग से बना है। तो ये दो तरह की ये मिलती है। तो आपको ये प्रश्न करते समय अपने ऑप्शन जरूर देखने हैं कि ऑप्शन में क्या है, जा से स्टार्ट कर रहे हैं या फिर गा से, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इस बात को, क्योंकि बचपन से हम पढ़ते आए हैं ज्ञा से ज्ञानी, ज्ञानी को अगर हम ध्यान में रखेंगे तो फिर ज्ञा, गा और या की साउंड निकलेगी, ठीक है। और अगर हम इसको जैसे मोस्टली क्या है, आधा गा और या ही माना जाएगा, ठीक है, गा और या की साउंड ही, क्योंकि ज्ञानी, ज्ञान, ठीक है, हम ऐसे शब्दों को देखते हैं। तो बोल करके देखें। बाकी कहीं कहीं ऑप्शन में आपको ज और य भी मिल सकता है, तो ये दो बातें आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चौथा संयुक्त व्यंजन है दोस्तों श्र। कौन सा? बहुत ही इंपॉर्टेंट है श्र, ठीक है। श्र क्या है हमारा? चौथा संयुक्त व्यंजन है और ये किससे मिलाकर बना है? श और र को मिलाकर। श से सलगम वाले श और र को मिलाकर बना है हमारा संयुक्त व्यंजन क्या? श्र, ठीक है, ध्यान रखेंगे। वहीं दोस्तों आप एक बात और ध्यान में रखेंगे, क्या है वह बात? तो ध्यान रखें, अगर प्रश्न में आपसे पूछा जाए, ठीक है, ध्यान से सुनना जो बातें बता रही हूँ, बहुत ही डीप बातें हैं और ये छोटी छोटी सी माइनर गलतियां हमसे होती हैं, ठीक है, कि हम दो चीज़ों को एक जैसा मान बैठते हैं। तो ध्यान रखेंगे, संयुक्त व्यंजन जब आएगा तो आप ये चारों काउंट करेंगे, आप ये चारों काउंट करेंगे संयुक्त व्यंजन में, ठीक है, कश, त्र, ज्ञ और श्र, ठीक है, चारों काउंट कर लेंगे, ठीक, मूल रूप से, ठीक। लेकिन क्या है कि हम सिर्फ इसको तीन मान करके चलेंगे। अब क्यों तीन? तीन संयुक्त स्वर हम इसलिए मान के चलेंगे, ठीक है, क्यों? क्योंकि जो चौथा श्रा होता है, जो चौथा श्रा संयुक्त व्यंजन है दोस्तों, ये हमारा मिश्रित व्यंजन भी है। क्या? मिश्रित व्यंजन, ध्यान रखेंगे, मिश्रित व्यंजन भी है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मिश्रित व्यंजन की संख्या कितनी होती है, तो आप बताएंगे एक। एकमात्र व्यंजन होता है मिश्रित व्यंजन, वो कौन सा होता है दोस्तों? तो श्रा। श्रा हमारा एकमात्र क्या है? मिश्रित व्यंजन है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, यानी कि चार संयुक्त व्यंजन हो गए हमारे, चार में से, ठीक है, एक जो हमारा है वो क्या हो जाएगा? मिश्रित व्यंजन भी हो जाएगा। तो ये कुछ बातें हैं आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, लिखित भाषा में, लिखित भाषा में विचारों को कैसे व्यक्त करते हैं? तो दोस्तों लिखित भाषा में विचारों को लिखकर प्रस्तुत करते हैं, लिखकर, ठीक है, ध्यान से समझें, शब्दों पे ध्यान दें, लिखित भाषा पूछी गई है तो लिखकर हम अपने विचारों को व्यक्त करेंगे, ठीक है। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्या है व्याख्या? जब व्यक्ति किसी दूर बैठे व्यक्ति को पत्र द्वारा अथवा पुस्तकों एवं पत्र पत्रिकाओं में लेख द्वारा अपने विचार प्रकट करता है, तब उसे क्या कहते हैं? भाषा का लिखित रूप कहते हैं। क्या कहते हैं? भाषा का लिखित रूप कहते हैं, ठीक है। यानी कि जब कोई व्यक्ति अपने से दूर बैठे किसी व्यक्ति को किसी पत्र के माध्यम से, किसी पुस्तक के माध्यम से या किसी पत्र पत्रिका के माध्यम से, ठीक है, आजकल तो व्हाट्सएप मैसेजेस, ठीक है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इतने हैं, तो आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें ज़्यादा हो रही हैं, ठीक है। तो वो माध्यम कुछ भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है। तो हम अपने विचार जब प्रकट करते हैं, आप उंगलियों से टाइप कर रहे हैं तो वो एक तरह का लिखना ही हुआ, ठीक। तो उसे क्या कहते हैं हम? हम उसे भाषा का लिखित रूप कहते हैं, ठीक है, भाषा का लिखित रूप कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान देंगे, क्या है? हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, ओष्ठ्य व्यंजन ध्वनि कौन सी है? देखो कितना जबरदस्त प्रश्न बनाया है। क्या पूछ रहे हैं? हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, ओष्ठ्य व्यंजन ध्वनि कौन सी है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? भा। भा हमारी स्पर्श, घोष, महाप्राण और ओष्ठ्य व्यंजन भी है, ठीक है। स्पर्श घोष क्यों? क्योंकि जो किसी भी वर्ग के शुरुआत के पांच जो होते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, ठीक है, ये क्या हो गए? क, ख, ग, घ और अंगा खाली, ठीक है। तो ये जो हमारे चार हो, हो गए, ये हमारे क्या हो गए? ये हमारे स्पर्श व्यंजन हो गए, ठीक है। ऐसे प, फ, ब, भ, ठीक है, तो भा भी हमारा स्पर्श हो गया। फिर है दोस्तों घोष, ठीक है, घोष, घोष मैंने बताया था जिनको, जिनके उच्चारण में क्या होता है? कंपन होता है, ध्वनि में कंपन होता है, वे हमारी घोष ध्वनियां होती हैं, जैसे सघोष, ठीक है, सघोष ध्वनि, ठीक, तो ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों सघोष से अभिप्राय क्या है? सघोष से अभिप्राय है तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण। ऐसे ही महाप्राण से क्या अभिप्राय है? महाप्राण से अभिप्राय है दूसरा, चौथा, ठीक है, और साथ में श, श और स, ठीक है, और हा, ये क्या हो गए हमारे? महाप्राण हो गए, ठीक है। इसमें दूसरा महाप्राण में सिर्फ अभी इतना याद रखें कि दूसरा चौथा, ठीक। इसके बाद दोस्तों ध्यान रखें ओष्ठ्य व्यंजन। ओष्ठ्य व्यंजन मैंने बताया था कचट तप, ओष्ठ सबसे ऊपर अग्रभाग होता है मुख का, ठीक है। तो कचट तप, उल्टा अगर हम सीक्वेंस लगाएंगे तो पा सबसे ऊपर आएगा, तो पा वर्ग जो होगा, ठीक है, वो कौन सा होगा? ओष्ठ्य व्यंजन। तो यानी कि पा के बाद क्या आता है? पा, फा, बा, भा, ठीक है। तो पा वर्ग के अंतर्गत आता है हमारा भा से भालू, ठीक। तो इस प्रकार हमारा उत्तर क्या होगा दोस्तों? हमारा उत्तर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट बातें हैं ये। एक बार व्याख्या देखें, भा क्या है? स्पर्श, घोष, महाप्राण और ओष्ठ्य व्यंजन है, ठीक है, ध्यान रखें।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, क व्यंजन, क व्यंजन के विषय में निम्न में से कौन सी बातें सही हैं? ठीक है, तो गौर करें, ऑप्शन ए जो है वो सही है। क्यों? क्योंकि क जो है अल्प प्राण भी है। मैंने आपको बताया था अल्प प्राण क्या होते हैं, यानी कि एक, तीन और पांच अल्प प्राण ध्वनियां, जहां पर पहली, तीसरी और पांचवी। ठीक है, अघोष ध्वनियां, अघोष में क्या होती है? पहली और दूसरी, पहले पहला और दूसरा वर्ण। ठीक है, स्पर्शी, स्पर्शी का मैंने आपको बताया था दोस्तों। ठीक है, पांचों जो होते हैं हमारे, पांचों क्या हो गए हमारे, स्पर्शी हो जाते हैं। ठीक है, किसी भी वर्ग के वर्ण। कंठे ध्वनि, कंठे ध्वनि कौन सी होती है? मुख का सबसे निचला भाग, यानी कि जो हमारा कंठ होता है वो, यानी कि कचट तब देखें तो क वर्ग आएगा। ठीक है, तो इस प्रकार हमारा क्या है, क व्यंजन कैसा है? अल्प प्राण भी है, अघोष भी है, ठीक है, ध्यान से समझें, स्पर्शी भी है और कंठे ध्वनि भी है। ठीक है, याद रखें। व्याख्या देखें, का व्यंजन अल्प प्राण, अघोष, स्पर्शी और कंठे ध्वनि है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान देंगे दोस्तों, क्या है प्रश्न? आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से ब वर्ण का वैशिष्ट्य क्या है? तो ब वर्ण का वैशिष्ट्य बताना है आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से। ऑप्शन बी इसका सही है। ठीक है, तो क्या वैशिष्ट्य है आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से ब वर्ण का वैशिष्ट्य है क्या? एक तो ये द्योष्ठ्य है, द्योष्ठ्य, ठीक है, ओष्ठ्य ध्वनियों में आता है, ठीक, पा फा बा, ठीक है, तो पा वर्ग है ऊपर, ध्यान से रखें ओष्ठ्य ध्वनि में, ठीक है, द्यो ओष्ठ्य, ठीक है, द्योष्ठ्य। फिर है स्पर्श, आधुनिक के अनुसार ये नाम है, ध्यान से समझें, ये स्पर्श भी है, अल्प प्राण भी है, घोष भी है और निर्नुनासिक भी है। ठीक है, तो ये पांचों बातें हैं किसमें? ब वर्ण में। ये सारी चीजें मैं बता चुकी हूँ। ठीक है, तो दोबारा से रिपीट नहीं करूंगी, व्याख्या में भी यही बातें हैं जो मैंने अभी आपको बताई। द्योष्ठ्य, स्पर्श, अल्प प्राण और निर्नुनासिक। ठीक है, ध्यान रखेंगे। ध्वनि है कौन सी? ब वर्ण। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान देंगे, क्या है? पाणिनि, पाणिनीय शिक्षा, पाणिनीय शिक्षा में पाणिनि, ये ठीक है, संस्कृत काव्य शास्त्र में हुए थे पाणिनि। ठीक है, ध्यान रखेंगे। पाणिनि शिक्षा में ध्वनियों को वर्गीकृत करने के कौन से पांच आधार स्वीकार किए गए हैं? तो दोस्तों ध्वनियों को वर्गीकृत करने के लिए जो पांच आधार माने हैं पाणिनि ने, तो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी, एक तो स्वर, स्वर होना जरूरी है, काल होना जरूरी है, स्थान होना जरूरी है, प्रयत्न होना जरूरी है और अनुप्रदान होना जरूरी है। तो स्वर, काल, स्थान, प्रयत्न, अनुप्रदान, ये क्या है? पाणिनि शिक्षा के अंतर्गत ध्वनि को वर्गीकृत करने वाले पांच आधार हैं। ठीक है, गौर करेंगे दोस्तों, ध्यान दें, पाणिनि ने लिखा है, ठीक है, पाणिनि ने, पाणिनि की किताब थी, एक पुस्तक थी अष्टाध्यायी, अगर आपको पता हो तो, ठीक, अष्टाध्यायी है उनकी पुस्तक। पाणिनि ने लिखा है कि आत्मा, आत्मा बुद्धि के द्वारा अर्थों को जानकर, यानी जो हमारी आत्मा है वो हमारी बुद्धि के द्वारा, ठीक है, अर्थों को जानती है और दूसरों को बता, बतलाने की इच्छा से मन को, यानी हमारे मन को प्रेरित करती है। ठीक है, कितनी बड़ी बात कही है, गहरी है, ध्यान से सुने। जो हमारी आत्मा है वो बुद्धि के द्वारा पहले तो अर्थों को समझती है, ठीक है, और अर्थ जब समझ आ जाता है तो दूसरों को बताने की इच्छा से वो मन को प्रेरित करती है। ठीक है, फिर है प्राण जो होते हैं वो वायु, प्राण वायु, ठीक है, डर स्थल में आहत होकर, ठीक है, डर स्थल में आहत होकर मंद स्वर को उत्पन्न करते हैं। ठीक है, जो हमारे प्राण वायु होते हैं, ठीक है, ध्यान रखें, डर स्थल में आहत होकर यानी टकराकर, ठीक है, धीमी सी ध्वनि यानी कि स्वर उत्पन्न करते हैं और कंठ में टकराकर मध्यम स्वर, और कंठ में जब टकराती है प्राणवायु तो मध्यम स्वर निकलता है। जब वो सिर में टकराती है, हमारे सिर में, तो उसमें उससे तार स्वर निकलता है, यानी कि झनकार सी, ठीक है। और वहीं अगर मुख में आकर वर्ण, और वही ये सब मिलकर क्या करते हैं, हमारे मुख में आकर वर्ण बनाते हैं। ठीक है, तो यानी कि ध्यान रखें जो हमारी प्राणवायु है इसका बहुत बड़ा रोल है। ठीक है, ये हमारे कंठ में टकराती है तो मध्यम स्वर बनता है, सिर में टकराती है तो तार स्वर बनता है। ठीक है, इसी तरह से जो डर स्थल है उसमें टकराकर मंद स्वर बनता है। तो और अंत में ये क्या बनकर हमारे सामने आता है, यानी कि हमारे मुख से जो बाहर निकलती है ध्वनि उसे हम वर्ण कहते हैं। ठीक है, एक ध्वनि के रूप में हमारे सामने आता है, वर्ण के रूप में हमारे सामने आता है। वर्णों के विभाग भी स्वर से, काल से, स्थान से, प्रयत्न से और अनुप्रदान से तय होते हैं। अगर हम वर्णों को भी विभागों में बांटें तो दोस्तों इसके लिए स्वर, काल, स्थान, प्रयत्न और अनुप्रदान ये सभी ज़रूरी होते हैं। इन्हीं के द्वारा हमारे वर्ण जो हैं वो तय किए जाते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था दोस्तों ध्वनियों के संबंध में। मुझे लगता है कि आपको बातें समझ में आई होंगी। तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।